नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे कार्यक्रम लोक मंच पर। मैं देवेंद्र दुबे हर बार की तरह इस बार भी लेकर आया हूं एक खास विषय। इस विषय पर चर्चा करेंगे। चर्चा का विषय बहुत ही अनोखा है हर बार की तरह, और इस विषय से ही हमारे दिन, हमारी रात, हमारे महीने, हमारे वर्ष, ये सभी इस ही घटना के क्रम पे होते हैं। और ये जो खगोलीय घटना है इस पर हम चर्चा करने वाले हैं। आदिकाल से ही हमारे विद्वानों ने इस पे अलग-अलग अनुसंधान किए हैं और इसी कारण से हमें ग्रहों की स्थिति या ग्रहों के बारे में पता चला या जो भी खगोलीय घटना होती है उसके बारे में हमें पता चला। वर्तमान युग में मतलब अभी हमने अपने कदम और बढ़ाए हैं और अब हम अंतरिक्ष तक पहुंच चुके हैं। और इसी विषय पर चर्चा के लिए आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो पे हमारे विशेषज्ञ डॉक्टर जगपाल सिंह बल जी उपस्थित हैं। बल जी नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आ, सर मैं चाहूँगा चर्चा को चालू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप दर्शकों को बताएं कि अंतरिक्ष क्या है और खगोल विज्ञान का क्या संबंध है इस अंतरिक्ष से।
जी, आज हम अपने चारों तरफ पृथ्वी में रहते हुए क्या देखते हैं?
जी।
एक आकाश जिसे हम स्पेस कहते हैं बट ये आकाश के परे जो पृथ्वी का वायुमंडल है उससे बाहर परे बहुत बड़ा ब्रह्मांड है।
जी। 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 जी।
इस अनंत ब्रह्मांड का विस्तार बहुत असीमित है।
जी। जी।
इस अनंत ब्रह्मांड को ही हम एक अंतरिक्ष के रूप में जानते हैं।
जी।
इसमें अनेक खगोलीय पिंड हैं और वातावरण है जो पृथ्वी के वायुमंडल से भी परे है।
जी। जी। जी।
ये पूरी चीज़ें अंतरिक्ष के अंदर समाहित हैं।
जी।
इस सब से जुड़ा हुआ खगोल विज्ञान है जो नेचुरल साइंस ने साइंस नेचर के बारे में जानने की दिशा में एक प्रोसेस है जिसके थ्रू हम ये पता लगाने की कोशिश करते हैं कि इन खगोलीय पिंडों की संरचना कैसी है, ये आपस में किस तरह से जुड़े हुए हैं, इनका ये आकाश गंगाएं क्या हैं, निहारिकाएं क्या हैं, ब्लैक होल क्या है, और भी बहुत सारे चीज़ें हैं जिसके बारे में हम जानना चाहते हैं।
जी। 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 जी।
तो एक खगोल शास्त्री मूलतः इन्हीं विषयों पर, जिसका हम एस्ट्रोनॉमी भी कहते हैं, वो एस्ट्रोनॉमिकल स्टडीज़ में ये सारी चीज़ें समाहित हैं और वो उन सारी चीज़ों की जानने की कोशिश करते रहते हैं।
जी। जी।
और इसी दिशा में अंतरिक्ष में आगे बढ़ना हो पाया है और हम बहुत कुछ चीज़ें अभी जानने लगे हैं।
जी। जी। जी।
आपने आकाशगंगा क्या है और भी बहुत सारी बातें हैं जैसे कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई, इस हो क्या हुआ था और किस तरह से ये अभी विस्तारित हो रहा है।
जी। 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 जी।
इन सारे प्रश्नों का उत्तर जानने की कोशिश एक खगोल विज्ञानी करता है।
जी। अ, सर मैं चाहूँगा कि आप दर्शकों को बताएँ कि अभी वर्तमान अ, समय में हम अंतरिक्ष में कहाँ तक पहुँचे हैं?
इसके दो पहलू हैं। एक तकनीकी दृष्टिकोण से हमने क्या क्षमताएं एक मानव सभ्यता ने विकसित की हैं वो हैं, और देश के स्तर पे हमने क्या हासिल किया है, दो पहलू हैं।
जी। जी। जी।
तो पहले हम यदि मान लें तो अभी हमारा जो मतलब मानव सभ्यता के विकास में हम उस चरण में पहुंचे हुए हैं जहां हम चांद तक तो मनुष्य को पहुंचा पाए हैं।
जी।
इसके अलावा मंगल तक हमने मानव रहित विमान या उपकरण पहुंचा चुके हैं।
जी। जी।
तो मंगल तक तो हमारी पहुंच हो चुकी है और उसके आगे भी कई अनेक ग्रह क्षुद्र ग्रह हैं जहां तक की पहुंच बनी हुई है।
जी। जी।
और खोजों में तो हमने बहुत सारी खोजें कर ली हैं जिसमें आसपास के जितने आकाशगंगाएं हैं उनकी जानकारी है और ब्रह्मांड के उत्पत्ति के कुछ सिद्धांतों पर के बारे में है।
जी। जी। जी।
ये सारी जानकारी तो आज की डेट में उपलब्ध है।
जी। जी।
तो यहाँ तक तो हम आगे आ चुके हैं।
जी। जी। अ, डॉक्टर साहब जैसे आपने अभी जिक्र किया क्षुद्र ग्रह का, तो क्षुद्र ग्रह से हम क्या समझते हैं?
एस्ट्रॉयड या छोटे क्षुद्र ग्रह ये आकार में छोटे ऐसे खगोलीय पिंड हैं जो अपनी स्थिति बनाए हुए हैं और एक तरह से ये ग्रह नहीं है क्योंकि इनका वजूद जो है बहुत छोटा सा है, बट एक खगोलीय पिंड है और वो एक कक्षा में चक्कर लगा रहा है।
जी। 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 अच्छा। जी। जी।
तो ज़्यादातर जो खगोलीय पिंड हैं ये सैटर्न यानी शनि और जुपिटर के बीच में पाए जाते हैं।
जी। जी। अच्छा, जी, जी। अ, डॉक्टर साहब मैं चाहूँगा कि दर्शकों को आप बताएँ जो अभी हाल ही में हमारे देश ने एक उपलब्धि हासिल की है चंद्रयान, उस मिशन के बारे में आप कुछ दर्शकों को बताएँ कि चंद्रयान मिशन क्या है?
जी हाँ। हम्म। अभी देश ने एक बहुत बड़ा मिशन कंप्लीट किया है।
जी।
इस मिशन का नाम था चंद्रयान तीन।
जी।
तो चंद्रयान एक और दो के बाद चंद्रयान तीन मिशन ने एक बहुत बड़ी सफलता अर्जित की और वो ये था कि चंद्रयान तीन ने मार्स सॉरी मार्स नहीं, चंद्रमा के उस सतह या धरातल जो एक तरह से अनजाना या अछूता था, उस धरातल पे एक इक्विपमेंट को उतारने की, बिना क्रैश के, बिना क्षति के उतारने की क्षमता हासिल हासिल की और रोवर जो है वो वहाँ पहुँचा और
जी। जी सर। जी। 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 जी।
सॉफ्ट लैंडिंग जिसको कहते हैं, उसमें सॉफ्ट लैंडिंग की और वहाँ प्रयोग करने में सफल हुआ।
जी। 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 डॉक्टर साहब, हमारे देश के लिए, भारत देश के लिए इस मिशन के क्या मायने हैं, क्या उपलब्धियां हम हासिल करेंगे इससे?
देखिए, इन अंतरिक्ष मिशन से बहुत कुछ चीज़ें जुड़ी हुई हैं।
जी।
आज मानव सभ्यता अंतरिक्ष तक पहुंच चुकी है।
जी बिल्कुल।
आने वाले समय में हो सकता है हमें अन्य ग्रहों में रहने के लिए व्यवस्था बनानी पड़े।
जी। जी।
इसमें दो चीज़ें महत्वपूर्ण होंगी, क्योंकि हमारे पर नियरेस्ट में ऐसा ग्रह जहां पॉसिबिलिटी है वो है हमारा अपना उपग्रह चंद्रमा, और दूसरा जो ग्रह है जिसमें जहां तक संभावना है वो है मंगल।
जी। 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 जी।
तो इन दोनों ही ग्रहों में, उपग्रह में और एक ग्रह में ये स्थिति है कि वहाँ मानव को पहुँचाया जा सकता है।
जी। जी। जा सकता है। अच्छा।
चंद्रमा तक तो हम पहुँच चुके हैं अब, लेकिन देश ने हमारे, यदि पर्टिकुलर हम देश की बात करें, भारत देश की बात करें, तो हम अभी इस स्थिति में पहुँचे हैं कि हमने पहले मानव रहित उपकरण को मार्स तक पहुंचाने की में सफलता प्राप्त की।
जी बिल्कुल। जी। जी। जी बिल्कुल।
दूसरे कड़ी में हमने एक मानव रहित उपकरण को चंद्रमा तक पहुंचाया।
जी।
अब ये यदि हम मानव रहित उपकरण को पहुंचा पा रहे हैं तो ये क्षमता हमने है।
जी। जी बिल्कुल।
इस क्षमता को आगे बढ़ाते हुए यदि हम मानव को वहां पहुंचाने की कोशिश करेंगे तो हम वहां पे मानव बस्ती बसा सकेंगे।
जी। जी। जी बिल्कुल।
उसके लिए हमें उसके सतह की जानकारी, वहाँ के वातावरण की जानकारी और वहाँ क्या गतिविधियाँ हो रही हैं, इन सब की जानकारी आवश्यक होगी।
जी बिल्कुल। जी। जी। बिल्कुल।
इसी कड़ी में ये प्रयोग सफल हुआ है, तो इसी दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं।
जी। जी। डॉक्टर साहब, मैं चाहूँगा दर्शकों को आप एक आसान भाषा में समझाएं कि इस जो चंद्रयान थ्री है, जो रोवर वहाँ पर जा चुका है, वो वहाँ पर ऐसी कौन सी गतिविधि कर रहा है या क्या खोज कर रहा है, वो एक आसान भाषा में आप समझाएं।
देखिए, चंद्रमा पे यदि हमको कोई स्टेशन बनाना हो तो उसके लिए क्या आवश्यक होगा कि हमें उसके वातावरण के बारे में जानकारी, सतह के बारे में जानकारी हो, और वहाँ पे किस तरह का जो पदार्थ उपलब्ध हैं जिनका उपयोग क्या भविष्य में किसी काम के लिए किया जा सकता है।
जी। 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 किया।
मान लो हमको यहाँ एनर्जी प्रोड्यूस करनी है, तो एनर्जी यदि हमको वहाँ पे बनाना है तो एनर्जी बनाने वाले के लिए पदार्थ उपलब्ध हैं क्या, पानी है क्या, ऑक्सीजन से या आइस है क्या, तो जो भी चीज़ें हैं ये पदार्थ हैं जो कहीं ना कहीं हमारे वहाँ पे स्टेशन बनाने में काम आ सकते हैं।
जी। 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 जी।
उन पदार्थों की यदि खोज की जाए तो उस वैसी स्थिति में हम वहाँ पे आगे लॉन्च पैड कर सकते हैं और हम चंद्रमा का उपयोग हमारे अंतर्ग्रही जो मिशन है, यानी दूसरे ग्रहों में जाने के मिशन है, उसके लिए वहाँ उपयोग कर सकते हैं।
जी। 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 डॉक्टर साहब और भी देश हैं जो चंद्रमा पर पहले भी जा चुके हैं, उनसे और हमारे जो हमारा जो मिशन है उसमें क्या असमानताएं हैं, कैसे हम अलग हैं उनसे?
ये देखिए, कुछ क्षमताएं हैं जो यूनिक हैं इस मिशन से जो प्राप्त हुई हैं।
जी।
वो सबसे बड़ी कि चंद्रमा के साउथ पोल में उतरने का आज तक किसी ने कोशिश नहीं की थी, कोशिश भी हुई है लेकिन सफलता प्राप्त नहीं हुई थी।
जी। जी जी।
तो कुछ कंट्रीज इस दिशा में प्रयासरत थे।
जी।
भारत ने ये सफलता प्राप्त की, ये बहुत बड़ी बात है कि उस पोल पे पहुंचना जहां जो जहां कोई नहीं पहुंचा था और वहां पहुंच के प्रयोग करने में सफल होना, क्योंकि वो प्रयोग अब आज की डेट में सफल हुआ है।
जी। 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 जी।
वो इक्विपमेंट वहाँ चौदह दिन के लिए वहाँ पे उसने प्रयोग किए और प्रयोग करने के बाद आज की स्थिति में वो वहाँ से कुछ यूनिक डेटा जो हमें प्राप्त होंगे उसका उपयोग अवश्य होगा।
जी। जी। हाँ हाँ। जी। डॉक्टर साहब क्षमा चाहूँगा, वक्त है छोटे से विराम का, विराम के बाद फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार। दर्शकों नमस्कार, पुनः स्वागत है हमारे कार्यक्रम लोक मंच पर। डॉक्टर साहब चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। जैसा कि आपने चंद्रयान के बारे में बहुत विस्तार में और बहुत आसान शब्दों में दर्शकों को बताया, अब मैं चाहूँगा कि एक और मिशन जो अभी हाल ही में हमारी वैज्ञानिकों ने किया है, सफलतापूर्वक प्रक्षेपण हुआ है जिसका आदित्य एल वन, उसके बारे में भी आप कुछ प्रकाश डालें।
अब देखिए, चंद्रमा का अध्ययन जब शुरू हुआ तो चंद्रमा के अनेक मिशन आए, चंद्रयान एक, दो, तीन आया और अन्य देशों ने भी उसकी अध्ययन किया और ये यहाँ तक पहुँचे।
जी। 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 जी बिल्कुल। जी।
अब आगे एक और महत्वपूर्ण खगोलीय पिंड है जो हमारे जीवन में बहुत प्रभाव डालता है, और वो है सूर्य।
जी। जी बिल्कुल। जी।
तो सूर्य का अध्ययन डेफिनेटली एक आगे हमारे लिए एक महत्वपूर्ण कड़ी वही साबित होता है कि हम सूर्य का अध्ययन करना चाहते हैं।
जी। जी।
तो सूर्य का अध्ययन करने के लिए हमारे पास क्या व्यवस्थाएं हैं?
जी।
आज की स्थिति में यदि हम व्यवस्थाएं देखें तो हम सैटेलाइट जो अभी उपग्रह प्रक्षेपित उपग्रह हैं उनके माध्यम से हमारे पास जो भी टेलीस्कोप्स जो लॉन्च किए गए हैं उनके माध्यम से हम सूर्य की जानकारी लेते रहे हैं।
जी। जी। जी बिल्कुल।
बट उनकी क्षमता सीमित है।
जी।
तो हम ऐसे पॉइंट तक यदि हम उपग्रह को पहुंचाने में सक्षम हो जाते हैं जहां हम निरंतर सूर्य की गतिविधियों को देख सकें और उसके बारे में हम निरंतर जानकारी पृथ्वी को प्रेषित कर सकें।
जी। जी।
क्योंकि अदरवाइज जब आ, आ, ये अमावस होता है या इस तरह की व्यवस्था बनती है जब तो एक पक्ष हमारा छूट जाता है।
जी, जी। जी जी।
तो उस समय हमारे पास वो स्थिति नहीं बनती। तो एक ऐसा बिंदु है जिसको लैग्रेंज पॉइंट बोलते हैं।
जी।
लैग्रेंज पॉइंट एक ऐसा बिंदु है जिसपे गुरुत्वाकर्षण जो है सूर्य और पृथ्वी का संतुलित होता है।
अच्छा जी।
उस बिंदु पे यदि हम उपग्रह को स्थापित करते हैं तो हम सूर्य की गतिविधियों को निरंतर देख सकते हैं।
जी। जी।
और उन गतिविधियों के माध्यम से हम सूर्य में होने वाली जो गतिविधियां हैं, जैसे सोलर स्टॉर्म है,
जी।
सोलर मास इजेक्शन है या उसके कोरोनल में क्या गतिविधियां हो रही हैं, उनको हम करीब से जान पाएंगे।
जी। जी, जी।
वैसी स्थिति में ये होगा कि उसका प्रभाव पृथ्वी पर किस तरीके से पड़ रहा है उन गतिविधियों का, और वो प्रभाव यदि पृथ्वी पर पड़ रहा है तो उनके माध्यम से हम मौसम के जो उतार चढ़ाव आ रहे हैं और भी जो कारण है उसको हम और बेहतर तरीके से जान पाएंगे, जो आज हमारे लिए शायद एक
जी। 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 जी, पहेली है।
पहेली है।
जी जी।
तो इस तरीके से हम जो है ज़्यादा अच्छे से जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। इसलिए भी ये अनुसंधान, ये मिशन जो है बहुत महत्वपूर्ण है।
जी। डॉक्टर साहब, जैसे आपने अभी बताया कि अमावस या ऐसी कुछ घटना का आपने खगोलीय घटना का जिक्र किया, तो मैं चाहूँगा कि आप दर्शकों को बताएं कि ये जो ग्रहण या अमावस या इस टाइप की कोई जो खगोलीय घटनाएं होती हैं वो टेक्निकली मतलब तकनीकी रूप से कैसे होती हैं?
देखिए, जो भी ग्रह हैं, उपग्रह हैं, कोई भी खगोलीय पिंड है, उसकी एक स्थिति है, उसका एक कक्ष है, उस कक्षा में वो चक्कर लगा रहा है।
जी।
कुछ ग्रह हैं जो अपनी कक्षा में चक्कर लगा रहे हैं।
जी।
तो अपनी कक्षा में चक्कर लगाते हुए वो एक डायरेक्शन जब वो जाते हैं और उसका पृथ्वी के दिन और रात से क्या संबंध है।
जी, जी।
जैसे पृथ्वी चंद्रमा का एक दिन वो इसके चौदह दिन के बराबर है।
जी। जी जी।
तो फोर्टीन डेज का वो पीरियड है उधर।
जी, जी।
तो दोनों ही स्थिति में ये सारी चीज़ें जो हैं आपस में जुड़ी हुई हैं, इंटरलिंक्ड हैं।
जी।
तो उसकी कक्षा में हो सकता है कोई दूसरा ग्रह हमारी कक्षा में आ सकता है।
सकता है, जी।
तो कोई क्षुद्र ग्रह यदि कक्षा में प्रवेश करता है और उसकी उसका आकार यदि बड़ा है तो कल की डेट में वो पृथ्वी के लिए एक नुकसानदायक हो सकता है।
जी, जी। जी।
और ऐसी संभावनाएं भी अभी दिखाई गई हैं कि 2175 या उसके बीच में 100 लगभग एक डेढ़ सौ साल के अंदर में ऐसी संभावना बन रही है कि एक क्षुद्र ग्रह पृथ्वी से टकरा सकता है।
जी, जी। जी।
तो इसके बारे में भी जानने के लिए हमारे पास क्या उपकरण उपलब्ध हैं? आज की डेट में हमारे पास वो उपकरण उपलब्ध हैं जो ये बता सकते हैं।
जी।
डॉक्टर साहब मतलब जो क्षुद्र ग्रह होते हैं वो कहीं ना कहीं हमको नुकसान पहुंचा सकते हैं, हमको या हमारे सौरमंडल को या हमारी पृथ्वी को या अन्य ग्रह को। इस पर एक बार प्रकाश डालेंगे कि कैसे क्या हो सकता है जिससे क्षुद्र ग्रह नुकसान पहुंचा सकते हैं।
देखिए, वो गुरुत्वाकर्षण सीमा के अंदर आ गए और यदि उसका इम्पैक्ट हुआ तो ये बहुत डैमेज कर सकते हैं।
जी। जी। अच्छा।
तो आज की डेट में वो वो डैमेज जो है उसकी वो बहुत अधिक हो सकता है।
जी।
तो उस डैमेज को वो नष्ट नहीं होंगे, वो टकराएंगे। तो ऐसी स्थिति में यदि वो उनका आकार बड़ा हुआ तो वो बहुत कुछ नुकसान पहुंचा सकते हैं।
जी। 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 डॉक्टर साहब एक दुविधा मेरे मन में भी रहती है कि जैसे हमारे हमारी पृथ्वी में भूकंप या और भी ऐसी गतिविधियां होती है, तो क्या ऐसी कोई गतिविधि दूसरे ग्रहों पर भी होती होगी?
बिल्कुल, उन सभी ग्रहों में ये गति अभी सिस्मिक एक्टिविटी को भी मॉनिटर किया गया है चंद्रमा में।
जी। अच्छा।
चंद्रयान ने ही जो अभी चंद्रयान तीन तीन ने जो अभी जानकारी रोवर के माध्यम से प्राप्त हुई है, उसमें सिस्मिक गतिविधि जिसको भूगर्भीय कंपन बोलते हैं वो भी रिकॉर्ड हुई है और उसका आकलन होगा, तो इससे जानकारी प्राप्त होगी।
जी। अच्छा, जी, जी। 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 डॉक्टर साहब मैं चाहूँगा कि आप जो युवा अभी हमारे इस शो को देख रहे हैं, इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, उनको बताएं कि क्या संभावनाएं हैं युवाओं के लिए अंतरिक्ष मिशन या इस टाइप की गतिविधि में शामिल होने के लिए।
ये देखिए, जो आज की डेट में स्पेस इंडस्ट्री, यदि इसको भी बोले जाए स्पेस एक्सप्लोरेशन इंडस्ट्री, वो बहुत तेज़ी से बढ़ रही है और वर्तमान में इस इंडस्ट्री का जो वर्थ है वो अराउंड 440 बिलियन डॉलर के करीब करीब है और इसमें भारत का जो प्रतिशत है वो लगभग तीन प्रतिशत कंट्रीब्यूशन है, बहुत कम है।
जी। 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 जी, बिल्कुल।
इसको अब इस पूरे प्रयोगों से और इस, इस मिशन से हमको ये मिले कि भारत में असीमित संभावनाएं हैं स्पेस एक्सप्लोरेशन की।
जी।
इस संभावनाओं को में हमारा जो आगे युवा है उसमें भाग ले सकता है स्पेस एजुकेशन में, स्पेस रिसर्च साइंटिस्ट के रूप में, स्पेस टेक्नोलॉजी के विकास में।
जी। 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 जी।
तो ये बहुत सारे पहलू हैं स्पेस प्रोग्राम में। स्टार्टअप के रूप में वो अपने स्पेस रिलेटेड बहुत सारे इक्विपमेंट जो डिज़ाइन हो रहे हैं, बहुत सारे एआई बेस्ड जो अभी, क्योंकि देखिए आगे संभावनाएं क्या होगी, सारी चीज़ें ऑटोनॉमस होंगी, क्योंकि कोई भी जहाँ पे मानव रहित उपकरण भेजा जाता है वो ऑटोनॉमस होते हैं, स्वयं निर्णय लेने में सक्षम।
जी। जी, बिल्कुल। जी। जी। जी।
तो इसमें सब में बहुत सारी तकनीकों का इस्तेमाल होगा।
जी।
उन तकनीकों को विकास में जो है युवा महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे और वो निभानी चाहिए भी।
जी। जी। डॉक्टर साहब मैं चाहूँगा कि जो विद्यार्थी या पालक जो भी हमारा कार्यक्रम देख रहे हैं उनको आप बताएं कि कौन सी ऐसी पढ़ाई उनको करनी चाहिए या बच्चों को करनी चाहिए जिससे वो इस क्षेत्र में आगे बढ़ सकें।
कि फिजिक्स एक ऐसा विषय है, एस्ट्रोनॉमी अपने आप में एक बहुत चैलेंजिंग विषय है और बहुत रोमांचक विषय है, क्योंकि आप गणनाओं के आधार पे, आप केवल गणनाओं के आधार पर एक ग्रह की खोज करते हैं, एक तारे की खोज करते हैं, एक तारे के जन्म की खोज करते हैं, उसके बारे में जानते हैं।
जी। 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 <laughs> जी, बिल्कुल। जी। जी।
तो ये बहुत रोमांचक विषय है और अपने आप में बहुत असीमित संभावनाओं से भरा हुआ है।
जी। जी।
तो ऐसे विषयों का अध्ययन करना अपने आप में एक मज़ेदार फील्ड है।
जी।
तो वास्तव में उनके लिए बहुत कुछ संभावना है, एस्ट्रोनॉमी को नए दिशा देता है ये सब।
जी। डॉक्टर साहब, जैसे बहुत सारे मिशन हो रहे हैं, हो चुके हैं, ऐसे क्या और भी प्रस्तावित मिशन हैं?
देखिए, देश आज चंद्रमा पे मानव रहित मिशन में कामयाब हुआ है।
जी।
आगे मानव सहित मिशन प्रस्तावित हैं।
जी।
स्पेस स्टेशन एक मिशन है जिसमें शायद इसरो अभी काम कर रहा है गगनयान के नाम से, जिसमें अंतरिक्ष स्टेशन में मानव को भेजने की, मतलब स्पेशली ह्यूमन स्टेशंस जो हमारे देश का हो, ये एक दिशा में आगे काम हो रहा है।
जी। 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 अच्छा, जी। जी।
तो ये एक डायरेक्शन में है।
डॉक्टर साहब, मैं चाहूँगा आप दर्शकों को स्पेस स्टेशन जो आपने भी कहा वो एक संक्षिप्त में आप समझाएं कि स्पेस स्टेशन होता क्या है।
देखिए, स्पेस स्टेशन अंतरिक्ष में, मतलब पृथ्वी के वायुमंडल में चक्कर लगाने वाला एक ऐसा स्टेशन है जिसमें मनुष्य वहाँ रहते हैं और प्रयोग करते हैं और वहाँ वहाँ जाना और आना दोनों होता है।
जी। जी। जी।
यानी यहाँ से मनुष्य भेजा जाता है, कुछ दिन वहाँ रहते हैं, वापस आते हैं।
जी। जी। जी।
तो ये वो एक परमानेंट स्टेशन है और कई कंट्री के सहयोग से बना हुआ है।
जी।
तो उन स्टेशन में एक जो है एक तरह से मानव बस्ती है आप कह सकते हैं।
अच्छा, जी, जी।
तो उस मानव बस्ती को अधिक से अधिक संख्या में बढ़ाना, जिससे कि हम और उसके आगे एक्सप्लोर कर सकें, तो उसकी कड़ी में एक कदम है।
हम्म। जी। कर सकें, जी। अच्छा, जी। डॉक्टर साहब, जैसे पृथ्वी में जीवन संभव है, क्या अन्य किसी ग्रह में या दूसरे ग्रहों में भी जीवन संभव है?
बड़ा रोचक प्रश्न है, क्योंकि यदि यहाँ संभव है तो जाहिर सी बात है कि ये कहीं और भी संभव हो सकता है।
जी। जी। जी।
जब तक लेकिन पर विज्ञान बिना एविडेंस के कंक्लूजन पे नहीं आता है, निष्कर्ष पे नहीं पहुंचता है, तो जब तक कोई ऐसे एविडेंस ना मिले, इस बारे में आ, कहना मुश्किल है।
जी। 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 डॉक्टर साहब, एक बहुत प्रचलित कहना चाहिए विषय है एलियंस का, तो मैं चाहूँगा आप प्रकाश डालें कि क्या एलियंस सचमुच में होते हैं या सिर्फ एक कल्पना है लोगों की?
देखिए, यदि पृथ्वी में जीवन संभव है तो ये भी संभव हो सकता है कि किसी अन्य ग्रह में जीवन दूसरे फॉर्म में उपलब्ध हो।
जी जी।
उन्हीं दूसरे फॉर्म में जो जीवन उपलब्ध है उसी को हम एलियन कहते हैं।
जी।
अब इसकी संभावना पे हमेशा बहस जारी है और जब तक कोई निश्चित तौर पे सबूत नहीं प्राप्त हो जाते और जिसका पूरी तरह से निष्कर्ष नहीं निकाला जाता, तब तक तो हम यही मानते रहेंगे कि हाँ हो सकते हैं या नहीं भी हो सकते हैं।
जी। जी जी। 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 डॉक्टर साहब एक और सवाल मेरे मन में हमेशा रहता है कि जैसे अभी जितने ग्रह हम जानते हैं, क्या उसके अलावा भी कोई नए ग्रह अस्तित्व में हैं या आ सकते हैं?
हाँ, अभी रिसेंटली कुइपर बेल्ट जो सौरमंडल का हमारा एक हिस्सा है उसमें ग्रह की खोज हुई है, उसका जो परिक्रमा पथ भी खोजा गया है।
जी। जी। जी।
तो ऐसे कई ग्रह हैं जो आ, ऐसे कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं जो जिनके बारे में हमें जानकारी नहीं हो पाती, लेकिन कुछ गणितीय गणनाओं के आधार पे ये पता चलता है कि नहीं वहाँ कुछ एग्जिस्टेंस है किसी दूसरे ग्रह का, क्योंकि वो उसको वहाँ पे एग्जिस्टेंस को वो शो करते हैं, क्योंकि कैलकुलेशन में ये दिखता है कि वहाँ कुछ और होना चाहिए।
जी। जी जी। जी। जी।
तो ऐसे भी ग्रहों की खोज हुई है जो उनका एग्जिस्टेंस पता चला है।
जी। जी। डॉक्टर साहब इस सभी जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आपने हमारे दर्शकों को बहुत आसान शब्द में बहुत ही कठिन शब्द विषय की आपने जानकारी दी। दर्शकों उम्मीद है और आशा करता हूँ कि आपको आज का कार्यक्रम बहुत पसंद आया होगा और आप सभी युवा जो इस कार्यक्रम को देख रहे हैं उनसे मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खगोलीय घटनाओं को और अच्छे से देख पाएंगे और इस इस फील्ड में हमारे देश के लिए कुछ करने की का जज्बा रखेंगे। धन्यवाद।